Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे। हम रोजाना की तरह आज फिर लाए हैं एक नई स्टोरी जिसका टाइटल है स्ट्रगल ऑफ ए फिशरमैन, एक मछुआरे का संघर्ष। स्ट्रगल होता है संघर्ष और फिशरमैन होता है हमारा मछुआरा। इस स्टोरी में मैं आपको हर एक वर्ड का हिंदी में मीनिंग और उसका प्रोनाउंसिएशन बताने वाला हूँ और आसानी से इंग्लिश से हिंदी में कैसे ट्रांसलेट करें उसके बारे में भी मैं आपको ये पूरी स्टोरी में बताऊंगा और क्या वर्ब यूज हुई है, क्या प्रीपोजिशन यूज हुई है, सबके बारे में हम डिस्कस करते चलेंगे। तो शुरू करते हैं आज की स्टोरी। स्टोरी शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि हम रोज़ाना अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो लाते हैं और जिसका PDF आपको Telegram का चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से मिल जाएगा। और सुबह छः बजे हम वीडियो अपलोड कर देते हैं। अगर आप चाहते हैं रोज़ाना हमसे जुड़ना और हमारी वीडियो को देखना तो आप Subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबा लीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। शुरू करते हैं। स्ट्रगल ऑफ ए फिशरमैन, एक मछुआरे का संघर्ष। There was an old fisherman in the village. ये मैंने यहाँ कोमे तक पूरा सेंटेंस पढ़ लिया है। अब हम इसका हिंदी में देखेंगे। इसको बोलते हैं फिशरमैन। ये जो फिशरमैन है ये प्रोनाउंसिएशन है इसका। दियर इंट्रोडक्टिव वर्ड है और कोई भी कहानी होती है वो पास्ट में हुई हुई घटित होती है तो उसके लिए बाज या वर का यूज होता है। There was an old fisherman in the village. There was an old fisherman, एक बूढ़ा मछुआरा था, इन द विलेज गांव में। हुज नेम वाज श्याम, जिसका नाम क्या था? हुज नेम, जिसका नाम था क्या था? श्याम, श्याम था। Shyam was known for his hard work and dedication. Dedication होता है समर्पण, हार्ड वर्क होता है कड़ी मेहनत। श्याम वाज माने था, नोन फॉर जाना जाता था, किस लिए? फॉर हिज हार्ड वर्क, अपनी कड़ी मेहनत के लिए, एंड डेडिकेशन और समर्पण के लिए। एवरी मॉर्निंग, प्रत्येक सुबह, he would wake up before sunrise and go out into the ocean on his old boat. Old boat, old पुरानी बोट, नाव, सनराइज सूर्योदय और बिफोर पहले, वाक, वाक होता है जागना। एवरी मॉर्निंग प्रत्येक सुबह, ही वुड वोक अप वह जाग जाया करता था, बिफोर सनराइज सूर्योदय से पहले, एंड गो आउट और क्या गो आउट क्या है, बाहर जाता था, इनटू द ओशियन, कहाँ जाता था? ओशियन होता है समुद्र, इनटू द ओशियन समुद्र में, ऑन हिज ओल्ड बोट अपनी पुरानी नाव से वो क्या था, सूर्योदय से पहले उठकर हर सुबह समुद्र जाया करता था।
Shyam believed that, believed होता है विश्वास करना या विश्वास। श्याम बिलीव्ड दैट, श्याम विश्वास करता था, दैट की passion and hard work can help us overcome every difficulty. Difficulty होता है मुश्किल, ओवरकम पार पाना या विजयी पाना, पैशन जनून। श्याम बिलीव्ड, श्याम विश्वास करता था, दैट की पैशन एंड हार्ड वर्क, जनून और कड़ी मेहनत, कैन हेल्प अस हमारी सहायता कर सकते हैं, ओवरकम एवरी डिफ़िकल्टी हर एक मुश्किल से पार पाने में क्या है, जनून और कड़ी मेहनत हमारा साथ दे सकती है, सहायता कर सकती है। वन डे एक दिन, Shyam went fishing in the sea. One day एक दिन, वेंट गया, फिशिंग मछली पकड़ने। वन डे एक दिन, श्याम वेंट फिशिंग, श्याम मछली पकड़ने गया, इन द सी कहाँ, समुद्र में। Suddenly a strong storm came and his boat started tossing. Tossing होता है डगमगाना, स्टॉर्म मजबूत और स्टॉर्म होता है तूफान। सडनली अचानक, मेरी लाइफ का पहला वर्ड था सडनली, जो मैंने कक्षा पाँच में सीखा था अंग्रेजी में कि सडनली का मतलब अचानक से होता है। सडनली अचानक से, ए स्ट्रॉन्ग स्टॉर्म केम, एक मजबूत तूफान आया, केम आया, एंड और, हिज बोट उसकी नाव, स्टार्टेड टोजिंग उसकी नाव ने क्या किया, डगमगाना शुरू कर दिया। श्याम वाज स्केयर्ड, स्केयर्ड होता है डरा हुआ, श्याम था स्केयर्ड डरा हुआ, श्याम डरा हुआ था। But instead of giving up, but लेकिन instead of giving up, giving up होता है हार मानना और इंस्टीड की बजाय, बट लेकिन इंस्टीड ऑफ गिविंग अप हार मानने की बजाय, he decided to face the waves with his struggle. He decided उसने निर्णय लिया, टू फेस सामना करने का, द वेव्स लहरों का, विद हिज स्ट्रगल अपने संघर्ष से। Shyam kept his boat under control and waited for the storm to pass. Shyam kept माने रखा, रखना होता है यहाँ सेकंड फॉर्म में कीप्ट रखा, अंडर कंट्रोल नियंत्रण में, वेट फॉर, वेट फॉर हमेशा अपने साथ फॉर लाता है और अबेट के साथ नहीं आता है। वेट फॉर इंतज़ार किया या इंतज़ार करना, स्टॉर्म तूफान का और पास गुजर जाने का। पूरा सेंटेंस देख लेते हैं। Shyam kept his boat under control. Shyam kept his boat अपनी नाव को रखा, अंडर कंट्रोल नियंत्रण में, कंट्रोल होता है नियंत्रण और अंडर में, नियंत्रण में, and waited for the storm to pass और क्या किया, इंतज़ार किया उस तूफान के गुजर जाने का।
Many fisherman thought that Shyam must have given up. Given up होता है त्याग देना या हार मान जाना। मैनी बहुत सारे, फिशरमैन मछुआरे, थॉट थिंक की सेकंड फॉर्म में सोचा, दैट की, मस्ट, मस्ट आया है यहाँ पूरी कंफर्मेशन की हाँ भाई उसने ये कर लिया होगा, मान ली होगी। जैसे मैं बताता हूँ अभी, मैनी फिशरमैन थॉट, बहुत सारे मछुआरों ने सोचा, दैट की Shyam must have given up, Shyam ने हार मान ली होगी। बट लेकिन, वैन जब, देसा उन्होंने देखा, हिम उसे, उस मछुआरे को जो श्याम था, रिटर्न सेफली सुरक्षित रूप से वापस आते देखा। Everyone praised his hard work and confidence. Confidence होता है आत्मविश्वास, हार्ड वर्क कठिन मेहनत, प्रेज होता है तारीफ करना, और एवरीवन हर किसी या प्रत्येक। अब पूरा सेंटेंस का हिंदी में देख लेते हैं। एवरीवन प्रेज्ड, प्रत्येक ने तारीफ की, his hard work and confidence, उसकी कड़ी मेहनत और उसके आत्मविश्वास की प्रत्येक ने तारीफ की। This story of Shyam's struggle taught the youth of the village that success can be achieved only by facing difficulties. अब डिफ़िकल्टीज क्या होता है? खूब सारी मुश्किलें, ठीक है। अचीव्ड प्राप्त करना, सक्सेस सफलता, स्ट्रगल होता है संघर्ष, और ये जो अपोस्ट एस लगा हुआ है इसके पहले कोमा है तो इसको बोलते हैं अपोस्ट्रोफी एस। इसका मतलब होता है का, की, के का संबंध दर्शाने के लिए होता है। जैसे श्याम्स स्ट्रगल, श्याम के संघर्ष या श्याम की जो कड़ी मेहनत थी उसके बारे में बता रहा है, तो यहाँ अपोस्ट्रोफी एस बोला जाता है इसे। अब पूरा सेंटेंस देख लेते हैं। This story of Shyam's struggle, यह कहानी, दिस स्टोरी यह कहानी, ऑफ श्याम्स स्ट्रगल श्याम के संघर्ष की, टोट सिखाया, the youth of the village जो गांव के युवा थे उन गांव के युवाओं को, दैट की सक्सेस कैन बी अचीव्ड जो सफलता है प्राप्त की जा सकती है। कैन यहाँ सकता शक्ति के अर्थ में आया है। सक्सेस कैन बी अचीव्ड सफलता प्राप्त की जा सकती है, ओनली बाय फेसिंग डिफ़िकल्टीज मात्र या सिर्फ मुसीबतों का या मुश्किलों का सामना करके ही सफलता प्राप्त की जा सकती है। ऐसा नहीं कि अगर कोई व्यक्ति किसी चीज़ में सफल होना चाह रहा है तो उसके आगे डिफ़िकल्टी नहीं आएंगी, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। अगर कहीं सफलता है और उस सफलता में जान है तो वहाँ मुसीबतें भी होंगी, आपको हर एक चीज़ सा-, का सामना करना पड़ेगा। दस इस प्रकार this story of Shyam's hard work and struggle which teaches us the courage not to give up is our true strength.
स्ट्रेंथ होता है ताकत या शक्ति, टीच सिखाती है, स्ट्रगल संघर्ष, करेज साहस, नॉट टू गिव अप हार न मानना, दस होता है इस प्रकार। अब इसका हिंदी में देख लेते हैं। दस इस प्रकार, दिस स्टोरी यह कहानी किसकी, ऑफ श्याम्स हार्डवर्क श्याम की कड़ी मेहनत की, एंड स्ट्रगल और संघर्ष की, विच जो, ये क्या है, विच किसके लिए यूज हुआ है, इस संघर्ष के लिए, विच जो टीच्स अस जो हमें सिखाती है, द करेज साहस जो हमें साहस सिखाती है, नॉट टू गिव अप हार न मानने की, इज़ अवर ट्रू स्ट्रेंथ हमारी सच्ची शक्ति है, सच्ची ताकत है। मतलब अगर हम किसी कार्य को कर रहे हैं उसमें डिफ़िकल्टी आ रही है तो ऐसा नहीं है कि हम उसे बीच में छोड़ दें। डिफ़िकल्टी उस चीज़ का चरण है कि आप उसमें आगे बढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ आपको स्मूथ मिल जाएगी। अगर आपको लखनऊ जाना है रोड से तो ऐसा नहीं है कि आप उड़ के पहुँच जाएंगे, डिफ़िकल्टी होगी, ठीक है। और अगर आप उड़ के जाना चाहेंगे तो वो पैसे में डिफ़िकल्टी होगी, मतलब मेहनत हर जगह लगती है। तो आशा करता हूँ आपको ये पैराग्राफ अच्छा लगा होगा। हम रोज़ाना इसी तरह की स्टोरी लाते रहते हैं। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। इसका PDF आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, वहाँ से मिल जाएगा। और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और अगर आप कुछ टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं या सेंटेंस टेंस पे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और कमेंट और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो से लाभ मिल सके। Thanks for watching this video, have a nice day.